हालो फ्रेंड स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल प्रोफेशनल ब्यूटी वर्ड में कैसे हैं आप सब सो गाइस आज हम करेंगे डे मेकप डे मेकप की थियोरी का वीडियो पहले मैंने अपलोड किया हुआ है अगर आपने वो नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए उसके बाद में क्लीजिंग, टॉनिंग और मॉस्टराइजिंग हमें करना है वो भी वीडियो मैंने बहुत डीप में डाला हुआ है कि हमें कौन से स्कीन टॉन के अकॉर्डिंग और स्कीन का जो टाइप है उसके अकॉर्डिंग हमें कैसे क्लीजिंग विल्क सलेक्ट करना है टॉनर कौन सा लेना है, मॉस्टराइजर कौन सा लेना है उसके डीप थ्योरी मैंने करवाई हुई है लिंक में डिस्क्रिप्शन में देदूंगी तो आप जाकर जरूर चेक कर लीजेगा सबसे पहले उसके फ्रीजिंग, टॉनिंग, मॉस्टराइजिंग करने के बाद में हमने प्राइमर अप्लाई कर दिया है प्राइमर अप्लाई करने के बाद में हमेशा आपको 30 सेकिंड कम से कम छोड़ देना है फेस को तो उससे पहले हमें क्या करेंगे हम उससे पहले eyebrow fill कर लेंगे ताकि हमारा primer set हो जाएगा और हमारा eyebrow filling भी हो जाएगा so eyebrow fill करने के लिए मैं use कर रही हूँ PAC का brush है और दिखिए यह flat brush है इसके help से हम eyebrow fill करेंगे eyebrow fill के लिए जैसा कि मैं हमेशा आपको बोलती हूँ हमेशा mid में हमें dark shade देना है और front में हमें विल्कुल light देना है और इसको इस तरह से हमें blend out कर देना है अब हमारा primer set हो चुका है primer set होने के बाद में हमें करना है correcting correcting करने के लिए यह देखिए मैंने yellow character ही use किया है क्योंकि इनका fair skin tone है correcting पर भी deeply वीडियो गया हुआ है चैनल पर आप देख लिजे कि हमें कैसे skin tone के साब से character select करने हैं तो इनकी थोड़ा सा देखिए under eye के नीचे dark circle है और थोड़ा सा uneven इनका tone है तो वही पर मैंने product अपने जगे से हिलाना नहीं है product जहां आपने जिस problem पर put किया है वही पर रहना चाहिए बस हमें उसे थोड़ा सा blend कर देना है ताकि वो थोड़ा सा skin पर set हो जाए हमेशा guys क्या करना है जब भी आप करेक्टर apply करते हैं तो आपको थोड़ी सी देर रुकना है उसके बाद में आपको foundation apply करना है ताकि हमारा character अच्छे से set हो सके इसके बाद में मैंने लिया है super steak का classic ivory 120 और इसमें मैंने mix किया है थोड़ा सा color bar का moisture dry oil ताकि इसकी consistency थोड़ी सी तीन हो जाए foundation की उसके बाद में brush की help से हम इसको apply करना है apply आपको देखे पूरे जो हमारे ये forehead है वहाँ पर apply करते समय आपको ध्यान रखना है आपकी hairline के पास में product नहीं जाना चाहिए क्योंकि वो hairline में product भर जाएगा और उससे हमारा look बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा ears को आपको ध्यान रखना है कि ears में भी same look आना चाहिए ऐसा नहीं face पर अलग आ रहा है गरदन पर अलग जा रहा है और कान अलग दिख रहे हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए foundation आपको बिल्कुल जो area आपका open है मितलब means आपके जो आपका client जो भी dress wear कर रहा है वहाँ तब आपका foundation अच्छे से apply होना चाहिए even tone नजराना चाहिए एक्दम अब इसके बाद में जो हमने product apply कि है इसको हम अच्छे से plant कर दें और जहां कहीं आपको लगता है कि और requirement है वहाँ पर आपको और देना है day में आपको बहुत जादा correcting से बचना है क्योंकि correcting के बाद में फिर product तो आपको layer to layer देनी पड़ेगी और बहुत clients ऐसे होते हैं जो day में बहुत heavy makeup पसंद नहीं करते हैं तो day में हमें बहुत ही light face बनाना है तो इसलिए ध्यान रखना है कि बहुत ही ध्यान से हमें day में work करना है अभी देखें नोस के जो sides वाले area है उनको हम avoid कर देते हैं तो उनका भी आपको ध्यान रखना है जो कि मैंने भी brush से apply किया दा foundation वहाँ पर भी आपको apply करना है और ये जो neck वाला area है इसको भी हमें पूरा cover करना है और हमारे ears को भी हमें cover करना है और हमें अच्छा से इसको blend करना है blending आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए अगर आपके blending अच्छी है तो आपका base बहुत अच्छा बनेगा बहुत ही glossy look आएगा और अभी आप इनका base देखेंगे बिल्कुल natural look होगा यह जो मेरे client थे इनको बिल्कुल natural look चाहिए था इनको जो इनका skin tone है उसी के according बिल्कुल natural इनोंने मुझे जब बात की थी तो यही बोला था कि लगना नहीं चाहिए कि बहुत कुछ मैंने face पर apply किया है तो उसी के according हमने इनका base बनाया है अभी थोड़ा सा हम highlighting करेंगे highlighting के लिए मैं कोई concealer use नहीं कर रही हूँ मैं use कर रही हूँ यही shade classic ivory 120 इसमें पहले मैंने oil mix किया था और अभी मैं इसको direct apply कर रही हूँ अभी मैंने इसमें कुछ भी mix नहीं किया है और हमारे under eye वाले area पर breeze of the nose and हमारे cupid bow और front forehead पर यहाँ पर मैं इसको apply कर रही हूँ और उसके बाद में इसको अच्छे से हमें blend कर देना है थोड़ा सा हम हमारे जो contour liner उससे नीचे भी हम यह apply करेंगे तो यह एक तरीके से लिक्विड highlighting भी बोल सकते हैं आप इसको day में हमें powder highlighter use नहीं करना है powder highlighter को आप day में keep कर सकते हैं so इस तरह से हमें बहुत अच्छे से set कर देना है फिर हम use कर रहे है alley girl का ivory shade ही है इनका fair tone है तो compact powder भी हम उसी skin tone के according ही select करेंगे face powder face compact powder जो मैं use कर रहे हूं वो भी मैं इसी beauty blender की help से apply कर रहे हूं जो beauty blender है इसमें हमें sides का ध्यान रखना है कि जिस side से अपने character use किया है उधर से आप foundation use नहीं करेंगे तो यह अगर आप ध्यान रखते हैं तो आई की beauty blender से बहुत सारा work कर सकते हैं अभी हम इनका eye makeup के लिए मैंने सबसे पहले eye base लगाया eye base को blend करने के बाद में इनका लेहंगा red color का था तो सबसे पहले मैंने pink color से contour line पर contour किया है जो हमारा contour area है वहाँ पर मैंने contour किया है और उसके बाद में जो outer corner है outer corner पर red shade लेकर और outer corner को थोड़ा सा dark किया है brush में यूज कर रही हूँ naika की eye shadow blending brush है और काफी अच्छी blending हो जाती है इससे तो देखिए इस तरह से आप हमें बिल्कुल हमारे shade blended लगने चाहिए हमें eye shadow इखटा नहीं करना है एक चगा पर अभी दिखें जब आप base बना लेते हैं उसके बाद में अगर आई make-up करते हैं तो आपको बहुत ध्यान रखने की need है या तो आप under eye पर baking कर दीजिए उसके बाद में आप eye make-up कीजिए तो जो भी आपका product dust off होगा उसको हम baking के लिए जो हमने यूज किया है powder उसको हम remove कर देंगे लेकिन आप brush में product बहुत जादा मतर किया आप अपने eye shadow ले रहे हैं तो उसको पहले जो भी extra है उसको dust off कीजिए और उसके बाद में apply कीजिए अभी देखे मैंने इस पर outer corner है उनको again red लेकर थोड़ा सा dark किया है light सा बहुत जादा नहीं देंगे हम क्योंकि दिन का make-up है और दिन में इन्होंने बिल्कुल मुझे साफ मना किया था कि मुझे heavy make-up नहीं चाहिए तो बहुत ही normal और natural सा look मुझे इनको देना था उसके बाद में eyeliner apply करेंगे और hooded eyes है तो यह वाला liner बहुत अच्छा है color bar का eyeliner है और यह एक बर सूखने के बाद में बिल्कुल eyes पर उपर नहीं लगता है और काफी अच्छा है तो आप यह वाला apply कर सकते हैं उसके बाद में mascara apply किया है blusher apply किया है और lashes इनको नहीं लगवानी थी तो lashes मैंने skip कर दी और उसके बाद में lipstick मैं use कर रही हूँ red shade ही use किया है maybelline super stay बहुत ही प्यारा shade है और देखें lipstick जो मैं apply कर रही हूँ उसके लिए सबसे पहले आपको outlining कर लेनी है और अगर आपको लग रहा है कि client के lips आनी even है तो उनको आपको पहले even करना है अभी इनके lips उपर वाला lips देखे काफी छोटा है तो उसको हम थोड़ी सी extra over lining करेंगे थोड़ा सा मैं उसको over lining कर रही हूँ ताकि वो even लगे और अच्छा लगे और उसके बाद में इसको हम अच्छे से fill कर देंगे फिल करने के बाद में आप देख सकते हैं lipstick की अभी complete देखे side से थोड़ा सा even नहीं है अभी इसको भी हम even कर देंगे उपर से भी हम इसको बहुत अच्छे से even करेंगे लगनी नीची है हमाई lipstick ऐसे नहीं लगनी चीए कि बहुत ही अजीब सा हो बिल्कुल आपको अच्छे से चेक करना है अच्छे से आपको lipstick apply करनी है और इसको 20 से भी आपको बहुत अच्छे से फिल करना है बहुत ही पेशेंच वाला काम है पेशेंच से हमें करना है जल्दी बाजी नहीं करनी है क्योंकि अगर थोड़ा भी lipstick या कुछ भी थोड़ा भी अगर कम जादा हो जाता है तो हमारे बीस खराब होने का डर रहता है इसको हमें बहुत ही पेशेंच के साथ वर्क करना है अब देखें नीचे हमें फिनिशिंग देने के लिए तो बुड़ा सा हम कंसीलर लेंगे और उससे हम हमारी lipstick को बिल्कुल even कर देंगे हमारी जो lip lining है वो एक्दम even अजर आने चाहिए तो मैंने इसे ब्रश की help ले ली क्योंकि इसी में concealer था तो इसी से हम इसको even कर देंगे और इसको थोड़ा सा blend कर देंगे और एक बार फिर से retouch up हम दे देंगे lipstick में और देखे किते अच्छे से lipstick apply हो चुकी है फिर हमने बिंदी लगा दी है और final look आप देख सकते हैं इनका कितना अच्छा लग रहा है client भी बहुत खुश हुई बहुत अच्छा लगा उनको क्बाइब लगा है झाल कर दो करेंगे लगा है क्बाइब लगा पिर देंगे प्लेवाई